अमने उस दिन गाडी चलाई, मैं नहीं, देवेंद्र जी नहीं, और रोड पेट का पानी भी नहीं हिल रहा था, ऐसा ये रोड बनाया, वर्ल्ड क्लास रोड बनाया हिंदुरुदै सम्राट, बासाय ठाकरे महराष्ट सम्रुद्धी महामारग, या उद्गाटन प्रसंगी, आपल्या देशाचे, लोक परिया, यशस्वी, प्रदान मंत्री, अधर निया, नरेंद्र मुदी सहिवां सम्मी, महराष्टाचा जंतेचा वतीने मना पासुन करतो, मंचावर उपस्तीर, राज्यपाल महोदय, अधर चिंग कोशारी जी, नितीन गडकरी सहिव, उपमुख्य मंत्री, अमचे लाड़के देवेंद्र फण्नवीच जी, राव सहिव, दानवे जी, भारतिताई पवार, चंदरशकन बावन्पुले, अमचे मंत्री मंदर तील सर्वस्त्वाकारी, खासदार, आमदार, आणी मोट्या संकेने उपस्ते, बान्दव, भगिनी, आणी पत्रकार मित्राणू, आज हिंदरुदय सम्राड, बाशे ठाकरे सम्रुद्धी महमार्गाच पहिले टप्यच उद्गाटन जाले, अणी आज खर मंजे, मेट्रो रेल चा दुसरे टप्यच उद्गाटन जाले, आजर निया प्रधान मंत्री महुदयायंच शुबास से अनकी का उद्गाटन होता है, सम्रुद्धी महमार्गाच पहिले टप्यच उद्गाटन जा, माजा साथी केवल स्वपनपूर्ति चा नाही, तर आनन्दा चाहिए, अभिमाना चाहिए, आणि गर्वाच चाहिए, घर मंजे अभिमान या साथी आए, कि या कारिकमाला या उद्गाटनला या देशाचे लोकप्रिय प्रधान मंत्री मोधी सायव उपस्ति जाले, याचा आमला सार्थ अभिमान है, अपले शगयना अभिमान है, अणि अनंद याचा है, कि देवेंद्र जीननी जवा मुख्य मंत्री होते, अणि त्या विलेस माजावर विश्वास दाखावला, अणि तनचा संकल पने तोन मी काम केल, अणि आथा मी मुख्य मंत्री हस्ताना, अणि आमी दोगई एकत्र हस्ताना, अणि आदर्निय अध्यानि चा हस्ते, याचा लोकारपन होते, याचा अनंद खूप मुख्य मोठा है, अणि त्याज बरबर या महामारगाला, हिंदुरुदै सम्राट, बासाय प्ठाकर याँचा नाव आमी दिले, याचा एक खूप मुख्य मोठा अनंद आ, आणी मनों मीखर्यार्ताने आज भाग्याय समस्टो भाग्यवान समस्टो सोताला देवेंद्र जीने आमी सुरू केला हा महामार्ग अणी आज once काडा मदे कार कीर्दय मदे नहीं लोकार पन होता है यहिचा मदे खूप अढचनी आलया देवेंद्र जिनी सांगित लिया परन्तु लैंड एक्क्विजिशन मदे खूप विरोध जाला विरोध कराय लावला बैटका जाला जमिन देवुने मनून था प्रकल्प होवुने मनून अनेक लोकानी प्रहत्न केले परन मी आणि देवेंद्र जिनी शिहायत जगले शुरुवाती पासुन आजाई आज ते समोर बसलेले आज चाव लोकार पनाव असा इतियासात कदी दुर्मिल आस्त कि सुरुवाती पासुन शेवट परियन हे सर्व लोग सोबत होते अनि शेत कराना विश्वास दिला तेना वाटला आमचे पाईशे भेट तिल की नाई परन्तु आमे आर्टीजेच चा माध्यमा तोन तेनचा खाट्यात पाईशे जमा केले तेनचा मरे एक विश्वास निर्मान केला अने कडचनी निर्मान जाले परन्तु ते सगले आडचनी आमें विश्वास निर्मान केला यला विशेश प्रकल्पाचा दर्जा दिला अणि त्या मुले लैंड एक्विजिशन जे आहे सगल्यात मोटा पार टपास तो जमीन अधिगरन त्या में रेकॉर्ड टाइम मदे केलो सगल्या शेत कराना विश्वासात गेवून अणि त्या खर्यारता ने याचा मदे आमें सर्वकालजी घेत लिया है हाँ इको फ्रेंडली रस्ता है यहां पर 11 लाग पेड लगा रहे है कम से कम कमित कमे 35 लाग ज़ड़ा अपन लावतो है हाँ पुर्ण ग्रीन कोरिडोर है अडिशे मेगावैट किमबवना त्याई पेक्षा जास त्या त्याई प्राणि जी आहे अधर निया तुदान मंत्री जी वन्य प्राणि जो है उनके लिए भी अंडर पास और ओर पास हमने की क्योंकि वन्य जीव जो है उनका लैव दिश्टब न हो उनको जंगल का फील आवे इसके लिए कोई कसर हमने छोड़ी नहीं सभी लोगों का ध्यान रखते हुए ये समरुद्धी महामार्ग आज इस कगार पर पहुचा है श्रड़ी तक हुआ है अग एक साल के अंदर आट-दस मैने में मुंबई तक ये समरुद्धी महामार्ग पहुचेगा एक सिर्फ हाइवे नहीं है एक गेम चेंजर प्रकल्प है ये हमारे महाराष्ट की समरुद्धी जो हाइवे है ये महाराष्ट की भाग गेरेशा बदलने वाला ये समरुद्ध हाइवे कहलाएगा और ये एक महाराष्ट की नई लाइप लाइन कहलाएगा ये आज इसके सिर्फ हाइवे नहीं इसके दोनों तरफ में कई हम नव न अगर बनाना चाहते हैं और वहां कई इंडस्टी आएगी वहां पर इंडस्टियल हब होगा एजूकेशन हब होगा आईटी हब होगा प्रोसेसिंग यूनिट आएंगे लोजिस्टिक हब होगा और ये पूरी तरह लाखों लोगों को रोजगार देने वाला समरुद्धी साथ सो एक किलोमीटर का देश में सबसे लंबाई वाला बहुती वेगवान ये महमार्ग है हमने उस दिन गाड़ी चलाई मैंने नहीं देवेंद्र जी नहीं और रोड पेट का पानी भी नहीं हिल रहा था ऐसा ये रोड बनाया वर्ल्ड क्लास रोड बनाया जैसे जर्मनी आटोबान का उधारण लोग देते हैं लेकिन उससे कई गुना अच्छा ये रास्ता ये समरुद्धी साबित होगा इसका हमें बहुती अनंद है ये विकास की गंगा बहाने वाला ये समरुद्धी हाइवे होगा इसका सभी लोगों को किसानों को फाइदा होगा और ये सम चौदा जिले को कनेक्टर के माध्यम से जोडने वाला है यह महारास्ट के चोभी जिलो को इंपैक्ट देने वाला फाइदा देने वाला सम्रुद्धी हाईवे है और मैंने कहा कि परियावरन का भी पूरत पूरी तरह ध्यान रखते हुए हम लोगों ने ये काम किया है और य लाक के किसान, शेतकरी, भूमी पुत्र वो सभी लोगों को बिलकुल उनके कंसेंट से हम लोगों ने जमीन अधिग्राइद किये उनके माध्यम से हम लोगों ने ये रास्ता बनाया है और इसलिए ये गडचोरिली, बंडारा, गोंदिया, नांदेड, मतलब तेलंगना, च में सभी जिन जिन लोगों ने सयोग किया है, उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, और उनका अभार व्यक्त करना चाहता हूँ, ये बहुत कठीन काम था, बहुत चालेंजिंग काम था, और उसे हम लोग अधरनिया प्रधान मंत्री जी के अशिरभाद से, हमारी सब ट का एक ड्रिम प्रोजेक्ट है, उसे भी हम लोग गती दे रहें, उसे आगे बढ़ा रहें, ये अमारे महाराष्ट के लिए प्रगती के लिए बहुत ही कारगार साबित होगा, और इसलिए जैसे देवेंदर जनी का डबल इंजिन सरकार हां, हम लोगों ने जब सरकार भावना निर्मान हुई है, और आपका भी आशिरवाद हमें प्राप्त है, आपने पहले दिन हमें कहा था कि शिंदे जी, डेवेंदर जी, आप राज्य का विकास करो, जनता के हित के काम करो, केंदर सरकार पूरी तरह आपके साथ ताकत से खड़ी है, और हमें विश्वास है कि आपने रोड के लिए, रेलवे के लिए, नगर विकास के लिए लाखो करोड रुपया, दो लाख करोड रुपया की प्रावधान भी आपने किया है, आगे भी हम आपकी मदद चाहते है, सयोग चाहते हमारे राज्य में इंडस्त्री आवे, बड़े बड़े लोगों हजारों लाखों लोगों को काम मिले, यही हमारी कामना है, और यही और हमें विश्वास है कि आप हमें पूरा सयोग कर रहे हैं, और इसी के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं, और मेहनत करने वाले लोग हैं, दोनों भी हमारे मंत्री लोग सब मेहनत करते हैं, हम लोग म हुआ है हमें पता है G20 का क्या महतु है G20 का अध्यक्षता पद मिलना यह हमारे देश वासियों के लिए घवरव की बात है और आपके नेतरुत्व में ये G20 ये देश में आयोजन होगा हमारे सभी राज्यों को मुंबई को नाकपूर को इस राज्य के पूना है संबाजी नगर है हमारा ब्रैंडिंग हमारे काम हमारा जो इन्वेस्मेंट पोटेंशिल है हमारे इन्फरा प्रोजेक्ट है और हमारा यहां ब्रैंडिंग करने का शोकेसिंग करने का भी मुका मिला है ये केवल आपके वज़े से मिला है क्योंकि पिछले साथ आठ साल में जो हमारी भारत की अर्थ विवस्ता को आपने इतने उचाई पर रखने की कोशिश किया है इसलिए ये मुम्किन हुआ है और मैं कहूंगा मैं हमेशा कहता हूँ हमारे प्रदान मंत्री जी ने हमारे देश का नाम पूरे दुनिया में रोशन करने का काम किया है पूरे दुनिया में भारत का नाम आजरोशन है आप प्रदान मंत्री आपके वज़े से हम जानते है और इसलिए मैं इतना ही कहूंगा आगे हमारे महारास्ट के उपर आपका अशिरवाद बनाए रखिये हम लोग महारास्ट को सर्वांग सुन्दर करना चाते महारास्ट के सर्वांगिन विकास करना चाते हर एक घटक को हमारे सभी लोग किसान हो कामगार हो, कष्टकरी हो हमारी माता बहने हो, विद्यारती हो, शिक्षक हो सभी लोगों के जीवन में आमुलागर बदल लाना चाते यही हम चाते इसलिए हम आपका सयोग चाते और आप यहाँ पर आज आए यह समरुद्धी हाईवे का उधगाटन किया है यह हमारा सौबा के है इसलिए मैं आपको फिर एक बार धन्यवाद देता हूँ जय हिन, जय महाराश्ट झाल